भारत और चीन के बीच अब मानो रिश्ते इतने जटिल हो गए हैं जितने कि भारत और पाकिस्तान के बीच हैं। चीन लगातार भारत विरोधी अपनी ताकतों का इस्तेमाल कर रहा है, वहीं भारत ने भी दिखा दिया है कि हम तुमसे डरने वालों में से नहीं हैं। भारत भी चीन के एक वार पर दो वार कर रहा है, लेकिन इस बात से अब मालदीव में विवाद उत्पन्न हो गया है, क्योंकि मालदीव की सरकार भारत की नरेंद्र मोदी सरकार समर्थक है, जबकि विपक्ष है चीन समर्थक। तो अब मालदीव में विपक्ष में बैठे लोग जनता को सरकार के खिलाफ भड़काकर चीन के पाले में लाना चाह रहे हैं, लेकिन इतना भी आसान नहीं होगा, क्योंकि साल दो हज़ार अठारह में जब इब्राहिम सोलिह ने राष्ट्रपति का चुनाव जीता था, तब से भारत लगातार मालदीव के साथ खड़ा दिख रहा है, जबकि चीन समर्थक मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल्ला यामीन अपनी सजा पूरी कर रहे हैं। लेकिन अब जब चीन और भारत एक दूसरे को फूटी आंख नहीं सुहा रहे और सोलिह का पूरा समर्थन भारत के साथ है, तो इससे चीन का पुछलग्गू मालदीव का विपक्ष यामीन को रिहा करने की मांग कर रहा है, जिसके लिए मोटरसाइकिल रैली निकाली गई। उसके बाद सुरक्षा इंतजामों की भी समीक्षा की गई। यामीन मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में पांच साल की सजा काट रहे हैं। स्थानीय अधिकारियों के मुताबिक ये रैली कोविड उन्नीस महामारी के आलोक में जारी दिशा निर्देशों की अवहेलना करते हुए निकाली गई। यामीन की प्रोग्रेसिव पार्टी के नेतृत्व में मालदीव की विपक्षी पार्टियों ने रविवार को बयान जारी कर कहा कि देश अप्रत्याशित आर्थिक संकट में फंस रहा है, जिससे बड़े पैमाने पर आर्थिक मंदी और सरकार पर कर्ज संकट का खतरा बढ़ चुका है। चीन के पिछलग्गू विपक्ष ने सोलिह सरकार पर देश को बेचने का आरोप लगाया है। हालांकि मालदीव के विदेश मंत्री की माने तो स्थिति अभी भी नियंत्रण में है और फिर सरकार ने राजधानी माले के ग्रेटर माले रीजन में भी सुरक्षा बढ़ा दी है, जहां भारतीय दूतावास समेत कई प्रमुख संस्थान हैं। हालात समझते हुए भारतीय दूतावास की सुरक्षा में मालदीव नेशनल डिफेंस फोर्स लगा दी गई है। प्रदर्शनकारियों ने माले में ही स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ऑफिस को आग के हवाले कर दिया था और जनता को अपने पक्ष में बनाए रखने के लिए, अपने किए कामों में जनता का विश्वास बनाए रखने के लिए, भारत को दिए अपने समर्थन की वजह समझाने के लिए सोलिह सरकार ने भारत के सहयोग से चल रही परियोजनाओं को तेजी से आगे बढ़ा दिया है। जल्द ही मालदीव के लोगों को भारतीय परियोजनाओं का लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। जनता का विश्वास बढ़ेगा तो फिर जनता अब्दुल्ला यामीन के समर्थकों और सोलिह के विरोधियों की बातों में नहीं आएगी और सोलिह को तनाव नहीं झेलना पड़ेगा। आपको बता दें, साल दो हज़ार अठारह में इब्राहिम सोलिह की सरकार बनने के बाद भारत ने इसे मालदीव के साथ अपने संबंधों की नई शुरुआत करार दिया था। अधिकारियों के मुताबिक सोलिह की सरकार बनने के बाद भारत अब तक मालदीव को दो अरब डॉलर की मदद का वादा कर चुका है। ये सोलिह और मोदी के रिश्ते ही मालदीव के विपक्षियों को रास नहीं आ रहे हैं, इसलिए सरकार का पुरजोर विरोध कर रहे हैं।